आज तकरीबन हम सभी के जहन में राम सेतु के बारे में जानने की जिज्ञासा बनी रहती है कि ये सेतु कब और कैसे बना और यह कितना पुराना है। हम आपको बता दें कि अब इसके इतिहास के बारे में पता लगाने के लिए एक अंडर वाटर रिसर्च प्रोजेक्ट इसी साल शुरू होगा। पत्थरों की यह श्रृंखला कैसे बनी, इस पर नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ ओशनोग्राफी के वैज्ञानिक रिसर्च करेंगे। आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के मातहत सेंट्रल एडवाइजरी बोर्ड ने एनआईओ के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। वैज्ञानिकों का कहना है कि अत्याधुनिक तकनीक से उन्हें पुल की उम्र और रामायण काल का पता लगाने में मदद मिलेगी। आपको बता दें कि एनआईओ इस रिसर्च के लिए सिंधु संकल्प या सिंधु साधना नाम के जहाजों का इस्तेमाल करेगा। ये पानी की सतह के 35 से 40 मीटर नीचे से सैंपल्स ले सकते हैं। स्टडी में यह भी पता चलेगा कि क्या पुल के आसपास कोई बस्ती भी थी या नहीं। रिसर्च में रेडियोमेट्रिक और थर्मोल्यूमिनेसेंस डेटिंग जैसी तकनीकों का इस्तेमाल होगा। कोरल्स में कैल्शियम कार्बोनेट होता है, जिससे इस पुल की उम्र का पता चलेगा। कोरल और सिलिका पत्थरों का ये पुल भारत और श्रीलंका के बीच समुद्र में पड़ता है। हिंदू महाकाव्य रामायण में इसका जिक्र है। वर्तमान में ये पुल पानी में डूबा हुआ है, मगर कुछ सदी पहले तक इसका इस्तेमाल होता था। ये बात वैज्ञानिक भी मान चुके हैं। बताया जाता है कि ये पुल करीब 48 किलोमीटर लंबा है। राम सेतु मन्नार की खाड़ी और पॉक स्ट्रेट और एक दूसरे से अलग करता है। कई जगह इसकी गहराई केवल तीन फुट है तो कहीं कहीं तीस फुट तक है। पंद्रहवीं शताब्दी तक इस ढांचे पर चलकर रामेश्वरम से मन्नार द्वीप तक जाने के सबूत वैज्ञानिकों को मिले हैं, मगर तूफानों के चलते गहराई बढ़ गई। रामायण के अनुसार भगवान राम जब लंका के राजा रावण की कैद से अपनी पत्नी सीता को बचाने निकले थे तो रास्ते में समुद्र था। उनकी वानर सेना ने ही इस पुल का निर्माण किया था। रामायण के अनुसार वानरों ने छोटे-छोटे पत्थरों की मदद से इस पुल को तैयार किया था। यूपीए वन के दौरान 2005 में सेतु समुद्रम शिव चैनल प्रोजेक्ट की घोषणा हुई। इस पर काफी विवाद हुआ क्योंकि इसके लिए पुल की कुछ चट्टानों को तोड़ना पड़ता ताकि गहराई बढ़े और जहाज वहां से गुजर सके। मामला सुप्रीम कोर्ट तक पहुंचा, जिसने 2007 में काम पर रोक लगा दी। इस प्रोजेक्ट का हिंदू समूहों के अलावा पर्यावरणविद और राजनीतिक दल भी विरोध करते रहे हैं। 2007 में ए.एस.आई. और यूपीए सरकार ने सुप्रीम कोर्ट को बताया कि इस बात का कोई सबूत नहीं है कि भगवान राम ने यह पुल बनाया है। बीजेपी नेता सुब्रमण्यम स्वामी ने इस प्रोजेक्ट के खिलाफ पीआईएल लगाई थी। स्वामी इस पुल को राष्ट्रीय स्मारक घोषित करने को लेकर भी याचिका लगा चुके हैं, जो फिलहाल सुप्रीम कोर्ट में लंबित है।
वहीं आपको बता दें कि 2017 में अमेरिकी टीवी साइंस चैनल ने दावा किया कि यह पुल इंसानों का बनाया हो सकता है। उस वक्त इस दावे को बीजेपी ने हाथों हाथ लिया था। चैनल ने अपनी स्टडी में साइंटिफिक एनालिसिस के आधार पर कहा था कि पुल के पत्थर आसपास की रेत से भी पुराने हैं। वैज्ञानिकों ने नासा की सैटेलाइट तस्वीरों का हवाला दिया था।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
जंगम आयुर्वेदा, जिसने बरसों से आपका भरोसा जीता, बना आपकी जिंदगी का हिस्सा। अब जंगम आयुर्वेदा आपके लिए लाए हैं शुद्ध जड़ी बूटियों से बनाए गए खास योग किट, जिनमें शुगर के लिए जंगम डी रस योग किट, जोड़ों के जिद्दी दर्द के लिए जंगम जॉइंट पेन किट, महिलाओं में मासिक धर्म संबंधित समस्याओं के लिए जंगम स्वर्ण कलश नारी योग किट, बवासीर के लिए जंगम पाइलो किट, बेहतर पाचन के लिए जंगम पाचक रस किट, थायराइड के लिए जंगम थायरो किट, जटिल सोराइसिस के लिए जंगम सोरांत किट, पुरुषों की दुर्बलता ठीक करने में सहायक जंगम स्वर्ण कलश योग किट के साथ साथ और भी अद्भुत औषधियां। इन सभी औषधियों के लिए हमारे सभी सम्माननीय वैद्य, डॉक्टर्स और प्रैक्टिशनर्स व मार्केटिंग एजेंसीज संपर्क करें। Jangam Ayurveda, Nilokheri, district Karnal, Haryana. Mobile number nine eight one seven zero nine eight one eight zero.